सभी पशुपालक साथी एवं नस्ल सुधार पर काम करने वाले युवा साथियों को राम राम। आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rama vet and dairy Gyan पर हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज का वीडियो है वो मुर्रा बुल्स का होने वाला है और ये वीडियो हम आपके लिए लेके आए हैं ABC semen bank. जी हाँ साथियों, राजीव सरपंच इसके ओनर हैं और ये आंध्र प्रदेश veeravali के अंदर है। और आज के दिन मेरे हिसाब से जो मुर्रा लवर है, मुर्रा ब्रीड पे जो साथी काम कर रहे हैं, वो कोई ऐसा साथी नहीं होगा जो कि राजीव सरपंच का जो semen bank है, ABC semen bank, इसको न जानता हो, क्योंकि इसने मेनली मुर्रा के ऊपर ही काम किया है। और साथियों, जैसा कि आपको पता है, मुर्रा भी इन्होंने टोटल मुर्रा जो बुल हैं या फिर बफेलोज हैं, बहुत महंगी महंगी मुंह मांगी कीमत के अंदर हरियाणा से खरीदी हैं। कुछ बुल्स हैं वो पंजाब से भी खरीदे हैं। टॉप टॉप जो बुल हैं या इनकी मदर हैं वो ये हरियाणा और पंजाब से खरीद के लेके गए हैं। तो स्क्रीन पे आप जो बुल देख रहे हो साथियों, ये बुल भीम बुल है और भीम बुल चार एक दो हज़ार बारह इसकी डेट ऑफ बर्थ है और इसकी जो डैम्स की मिल्क यील्ड है वो साथियों चार हज़ार नौ सौ छियालीस किलोग्राम है और इसका सायर सत्तर पाँच सौ सतहत्तर है भाई एच एल डी बी का। जो ये मानो एच एल डी बी के अंदर सबसे ज़्यादा मिल्क रिकॉर्ड लगभग तिरपन सौ किलोग्राम उसकी डैम का मिल्क यील्ड पूरे लैक्टेशन का था, उसका ये बच्चा है। और फील्ड के अंदर इसके बच्चे बहुत ही शानदार आ रहे हैं, चौबीस चौबीस पच्चीस पच्चीस किलो एच एल डी बी के अंदर रिकॉर्ड करवाया है भीम बुल की बेटियों ने। ये अब रिटायर हो चुका है साथियों। रिटायरमेंट इसके अंदर अभी तीन बुलों को मिला है, जिसके अंदर एक भीम है। दूसरा जो बुल देख रहे हो साथियों, ये बुल है सुरवीर। सुरवीर बुल जो कि पंजाब बिलिंग डेयरी फार्म से खरीदा गया था और जो इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है पंद्रह ग्यारह दो हज़ार तेरह और इसकी डैम्स की मिल्क यील्ड छप्पन सौ सत्तर किलोग्राम है और शायर इसका खली है। तीसरा जो बुल है साथियों, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये बुल है साथियों अर्जुन। अर्जुन बुल उतना पॉपुलर नहीं हो पाया जितना भीम है, राका है, शेरू है, भीष्मा है, ये हुए हैं, लेकिन बहुत ही शानदार बुल है, ब्यूटी वाला बुल है। अभी भी अगर आप इसको खड़ा देख रहे हो, बहुत ही ओल्ड एज के अंदर भी बहुत शानदार बुल है। डेट ऑफ बर्थ इसकी चौबीस आठ दो हज़ार ग्यारह है। डैम्स की मिल्क यील्ड इसकी पैंतालीस सौ तीस किलोग्राम और सायर इसका साथियों एच एल डी बी का दस इक्यावन सतहत्तर है। ये तीनों बुल साथियों अभी रिटायर हो चुके हैं और इनको अब अपनी रिटायरमेंट लाईफ है वो जी रहे हैं ये, और बहुत ही शानदार इनकी व्यवस्था की गई है तीनों बुलों की। सुरवीर, भीम और अर्जुन बुल की। तो रिटायर हो चुके बुलों को अब सीमन पे नहीं लाया जाएगा दोबारा साथियों, इनका सीमन नहीं लिया जाएगा क्योंकि एक इनकी एज हो गई, इन्होंने इतने दिन तक अपने मालिक को कमा के दिया, तो अब ये भी अपने जो लास्ट जो पीरियड है उसके अंदर अच्छी तरह से फ्री रहेंगे। बाकी इनका सीमन पशुपालकों के लिए भी उपलब्ध रहेगा क्योंकि इनकी स्टॉक के अंदर पच्चीस पच्चीस तीस तीस हज़ार डोज पड़ी हैं, तो वो कोई दिक्कत नहीं है साथियों, सीमन आपको अभी भी इनका मिलता रहेगा। तो साथियों वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।